तो आगे स्टार्ट करते हैं और ये क्वेशन जो है 2019 में पूछा गया है तो इस क्वेशन को हम सॉलूशन करने जा रहे हैं जो कि आपको थेयरी ओप इक्वेशन बुक से मिलेगा ठीकर यह पेपर वन में आता है और ये पेपर वन का ये क्वेशन यहां पर कहा है कि इस वो होगा तो रियल होगा एक अफिला दो सकता है यह एक हो सकता है दो हो अगर एक्ट हो गया तो यह है कि एक और उसका पेर होना पड़ेगा जो कि वो उसका conjugate होगा ठीक है तो यह conjugate होगा और यह question है और साथ में यह बी नमर question जो है इसमें बोला है कि find the equation of equation that the root alpha beta gamma delta of the equation this should be connected by the relation alpha beta is equal to gamma delta so now start करते हैं यह question first को तो यह first number question को प्रूब देख सकते हैं आपको इस तरीका से हम प्रूब करेंगे कि इसमें माल लेंगे हम कि यह alpha plus i beta जो है एक root है polynomial का ठीक है यह given polynomial fx equal to जो कि यह fx जो है आपको दिया रहेगा ठीक है यह fx आपको दिया रहेगा तब लेकिन यहां पर हमको दिया नहीं है तो हम आपको यहां पर fx निकाल के दिखाएंगे और इसका root दिखाएंगे तो देन यहां पर we have to prove that यहां पर alpha मैस में i beta is also a root of the equation then यहां पर divide करेंगे ठीक है divide करेंगे यहां पर यह भी हमको दिखाना है कि यह जो है यह भी जो होगा यह fx का root होगा ठीक है alpha minus alpha plus i beta अगर root है तो alpha मैस में i beta is also a root of fx equal to 0 देन यहां पर डिवाइड करेंगे डिवाइडिंग एफ एक्स बाइ कितना तो इतना से ठीक है अगर यह दोनों रूट हो जाएगा तो डिवाइड करेंगे और जब डिवाइड करेंगे तो यहां पर कुछ पिनको कुछ आएगा और लिमेंडर भी आएग तो जहां के देखेंगे कि यह कुषेंट Way रिक कुषेंट भी होगा प्ताहर है या कौ moral को सकता है इधर जो है अपकों तो आएगा तो जब आएगा तो इस चीज से चोथ आएगा मतलब इसका डगरी अगर टु यह तो सब्सक्राइब जिए और यहां पर सब्सक्राइब एक सब्सक्तरा प्रक्राइब है तो यह पर पीछे करेंगे यहां प्लस याइग बीठा यह एक कम जगा पर हो है यह भी मलतीन के जगा पर होगी यह चीज ठेक तो इस तरीगा से यह रूट होगा तो रूट को प्रोड़क्ट करते हैं तो यहां पर हमें क्या बनेगा एक पॉल्लिम्यल बनेगा तो यहां पर डिवाइड करने पर किसेंट और रिमेंडर आता है छो ह्द में तो इस प्रकार से हमें अल्फा प्लस आई बीटा जो होता है अलसो यहने की is a root of equation यहां पर यह रूट है तो यहां पर फinki पॉल्ट करने ठीक है अगर फ风सर में पॉलर के लिए तो यह जीरो की को कुले लाएक आता ही ठीक है तो यहां पर हम जहां-जहां X है वहाँ वहाँ हम क्या करेंगे अब अलफा प्लस आई पूट कर लेंगे इन एक्वेशन वन में ठीक है एक्वेशन वन में हम अलफा प्लस में आई बीटा पूट कर लेंगे तो यहाँ पे पूट करने के बाद सीना-स-प्र आइस अगे क्या करेंगे तो यहां पर देख़ेंगे यहां पर इन्टु ए प्लाइब भास आइपस यह इनुड जीरो हो जाएगा टो आर इसको मल्टिप्लाइक कर दिएगा इसको मल्टिपलाइक कि यहां पर पार्ट को अलग करते ही हम को यहां पर यह चीज आ जाता है तो यह रिमेंटर का पाट है और यह रिमेंटर का ही पाट है ठीक है तो यह मैं जिरो निकाल लेगे तो यह इन जिरो करेंगे इसके बरावर 20 is गया उसके प्रावर में भी 0 होगा तो यहां पर भी टाइंतब Gusty तो इसके बाद आप क्या करेंगे है तो इसका मतलब क्या हुआ एक्वेस्न में देखा जाए तो एक्वेस्न वन में हम अगर दिखा दिए तो यहां पर क्योंकि करते हैं तो इसका एक रूट बन जाएगा ठीक है तो यहां पर सब्सक्राइब करते हैं तो इस तरीका से हम किया है ठीक है प्रूफ हो गया इस तरीका से नेक्स्ट इसमें हमको एक कॉइचन और था कि जो इसका रूट है यह अलफा बेटा ग्हाँदेल्टा है और एक कंडीशन घृट को दिया हुआ था जोिखाल अगर जितना तेकर ईतना रूट होता है ठीक है तो है तो यहां पे अलफा बीटा गामा डेल्टा हो थूर रूट है यह का सम्ञें करने होगा वह माइनस कि लेगा यह ओंप री उस ध segur kworn here एक से बाइक प्री मां वान होता है तो इसलिए यहाँ यहां पर की हो गया है यह क्यूंगमेट Mmm क्यूंक यहां पर थिच्वाय कर kijken मैंनी रोला होता है यहां पर 4 का मल्टिपलाई करता है के ब्रा खोगा है टिके दें क्यार तक और यह पांच सब्क्राइब देखें इसमें बम भी टाके अ वाँशोपल करने सही लाइए लचा यह आच में सब्सक्राइब करने वाले हैं पिर यहां पर हम नवा उब जाएंगे और इक्वेशन ठोड में होजएगा अलफा बीटा इंतू में यहां पर देख लिज्ग जाएगा तो था कॉट्ड यहां प्लस डिल्टा और अगर अगलाट प्लस डिल्टा कमवता यहां पर ने लुटा कि इसके बाद यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं तो यह अंधरًस मुझा जाएंगा की में पी होजाएगा यह माइनिस को मॉटिप्लाइब कर देंगे लिए कर दें선 on both side कर देंगे तो यहां पर हमें देखने को मिलेगा कि यहां पर P square S equal to R square हो जागा which is the required equation हो जाए condition required condition यह condition हमें find करना था तो यह condition को हम find कर दिये so next हम यहां पर देखने वाले हैं अब यहां पर 2 का A ठीक है यह भी question जो है दोनों यानि कि A और B जो है सब्सक्राइब किज़ेगा चैनल को और दोस्तों को invite किजिए इस यूटू चैनल पर आगे चलते हैं इस question को solve करते हैं अलफा बीटा गामा जो है बी दी रूट ऑफ दा क्योविक equation of x q p x square q x plus r is equal to zero find the value of यहां पर सिग्मा आप अलफा स्कार बीटा स्कूर ठीक है अतलब इसका value हमको find करना है यह question है और इसका यह root है फिर यहां पर इसी टाइप का question है अलफा बीटा गामा जो है अलफा बीटा गामा जो है वह root है equation का इतना equality इतना के ब्रावर है तब हम कराएक्या कि find the equation question which root are gamma plus beta और गामा प्लस में अलफा और गामा अलफा प्लस बीटा अगर इसका रूट अलफा मलब गामा बीटा गामा अलफा और गामा बीटा हो जाए तो इसका एक नया equation क्या बनेगा ठीक है यह आप पूछा गया और तो हम चलते हैं आगे की और पहले यह question 2 का एक कर लेते हैं देखिए इसमें बोला गया था क्या कि यहां पर यहां पर इसलिए माइनियस में आर हो जाएगा अब यहां पर यहां पर यहां पर हम्हें alpha beta का hull square निकालने हैं मतलब यह हमको निकाला है स्गमा of alpha 2 beta 2 का value तो जब इसको हम हुल square करेंगे तो यह हमें आएगा ठीक है जब इतना आएगा तो इसको square करेंगे तो यह तरीका से equation बनेगा तो और जब यह तोटेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा sigma of alpha दिल्टा निकालना है तो इससे कर लेंगे इंदर पूट कर लेंगे उसको हम क्या कर लेंगे अंदर पूट कर लेंगे तो जब यह सब्सक्राइब तो माइनस में और यह तो एक तरीका और है कि आप इसको यहीं पर छोड़ दीजिए इसी को लेफ साओ साथ ने लीज़े तो हम यहां पर वहीं करने वाले है वह यानी कि सिग्मा फ़ फा स्क्वार बीटा स्क्वार ले लिए और इसको यहीं पर छोड़ कर और यहां पर क्या किए इस चीश को नीचा मतलब इससाड ले से तो इतना आ गया और left side वह टर्म जो हो गया left side वह यहां बला term जो हो गया वह इस से आ गया यह पूरा और यहां बला term जो हो गया यह आगे यहां पर ठीक है तो इस तरीका से इसको solve कर देंगे पूट कर देंगे value तो यहां पर आ जाएगा कितना qa square minus में 2pr clear सो बहुत ही easy question है और आपको बता दें कि जो question था आपको अगर कभी भी पूशा जाता है जैसे कि हम यहां पर आपको यह बताने जा रहे हैं कि sigma of alpha पूछे इसका मतलब यह होता है कि अगर यह क्यूभी क्यूशन है मतलब यहां पर क्यूभी क्यूशन है मतलब highest degree जो होता है वह सब्सक्राइब के खूवलियगा एक्स के पावर में द्डू ककी द्दक्राइब माइनस में होगा एक्स के पावर में ठीका of पिरह यह चैसे अंगर अगर मनला सिमा यहां पर नहीं लगा होता है तो अलफा बीटा गामा क्या वाइवावावाविज हो जाएगा होजाएगा और अगर फैस्ट लिगरी वोलावता है तो हम यहां पर क्या करते हैं इस एक्ष नहीं यहां पर अलफा हो बीटा निकलना होता है तो यहां पर आप इस तरीका से लिखते हैं कि कोफिशेंट आफ एकस स्क्वाइर एकस स्क्वाइर बाई कितना हो जाएगा तो आप निकलना रहता है तो आप निकलते हैं क्या लिखेंगे तो यहां पर माइनस में हो जाएगा और यहां पे अलफा बीटा गामा डेल्टा निकालना जाता है तो आप लिखते हैं कॉंस्टेंट टर्म क्या हो जाएगा एक्स के पाउर में फोर इस तरीका से आप लिखते हैं तो दोस्तों उमीद है कि आपको समय में आ गया होगा चलिए आगे क्यों चलते हैं स्वाइब के यह सेकेंड का बी जो को इसन है यह आपको क्या बोल लात है की कि इसका कंडीसर निकालना है थीके कि अधिक अधिक जो कि आपको इक या इक रुट मालूम है यहां पैले हम यहां पर इसको इसको और शबिघ्रश को जो एक रूट माल लेते हैं ठीक है मतलब यहां पर आपको रेखा था कि गामा प्लस में अलफा है बीटा प्लस में अलफा है और यहां पर गामा प्लस में बीटा है यह तीनों इसका एक रूट होगा किसी equation का तो उसका एक नए equation बनेगा ठीक है वैसा equation निकालिए जिसका root यह तीनों हो जाए ठीक है तो हम यहाँ पे एक अपना मंद से beta plus gamma ले लिए जो इसको हम कोई चीज यानि y put कर लिए ठीक है और यह इसमें क्या कर लेते हैं कि alpha जोड़ देते alpha घटा देते हैं तो आप यहां से पता करेंगे तो alpha beta gamma जो बताया गया था कि एक equation है उसका इस equation का क्या है root है alpha beta gamma ठीक है तो यहाँ पे alpha plus beta plus gamma का value जो होता है है वह आपको minus में P पता चल जाता है यहां से ठीक है minus में P और यह alpha है तो अ्यल्पा होग है alpha होगि यह जब né निकालेंगे तो यहां माइनस में क्या हो जाएगा । यह पॉर्ऱ्य में करेंगे तो आप पाएंगे क्या कि यह ग्रोट करेंगा इसे वो नेगा इसमें राइंगे इस हेसं तरिक में एक्वेशन आ गया जहां जहां अलफा था यह एक्वेशन गें अलफा 7 में है गया CPR तो यहांव पर आ नहीं लिखें具 कि यहांद पूटीए में पूत करदीए माला पी थी तो यहां पर यहां । प्रण के हो गया फिर माइनस उड़ा जो प्लस कर दिये प्लस मैस कर दिये इस तरीगा से एक्वेशन बने गया इतना इसको छोड़ा करेंगा तो इतना आ फिर यहां पर यह हो गया y को अभी सेंट यह हो गया constant term तो इस तरीगा से y के term में equation एक है, तो equation y के टरम में आए गया तो इसका last term हो गया यानि कि यह constant term होता है, यह product of यहांपे roots होता है, ठीक है इस equation का root है, एस equation का root है जब इसका root है तो इस तो यह product जो हता है वो constant term होता है ठीक है? और QV की है तो यह माइनस में आजाएगा ठीक है और अगर बाइक कॉइट्रू को धा यहां बलाच में होता तो इस तरीका से यह आ गया और मैंस में पीकी वुद्व इस तरीका से नेक्स्ट वीडियो में हम इस question को करने वाले हैं जो क्या question है क्या कि solve the equation इतना by using cardence matter and यहाँ पर remove the second terms of the equations इतना मलब इस equation से second term आपको remove करना है उसको हम सिखाएंगे और यहाँ पर equation का cardence matter के द्वारा solve करना है तो हम आपको next video में सिखाएंगे तो अब comment video कर देखने के लिए आप किर्पया इस योटो चैनल को subscribe कर लिजेगा और यह वीडियो अच्छा लगा हो तो like करके जाएगा so thanks for watching this video